Namaste dear students, welcome to all. स्वागत है आप सभी का PT education पे। आज है हमारा सेशन नंबर 191 और पीटी न्यूज़ अफेयर्स में आज हम जिस विषय पे चर्चा करेंगे वो बहुत ही हॉट इशू है आजकल के टाइम पे, how to stop COVID nineteen COVID nineteen spread. तो कोविड नाइन्टीन जो है, ये जो वायरस है, इसको कैसे, इसका जो ये जो अब फैल रहा है, इसका जो फैलाव दोबारा से आ रहा है, ऐसा कहा जा रहा है कि we are now under the second wave, right. और खासकर अगर दिल्ली की बात की जाए, फॉर दिल्ली हाइट्स, तो ऐसा कहा जा रहा है कि ये थर्ड वेव है दिल्ली का। पहले जून में, फिर नवंबर में और एक बार फिर से अब अप्रैल में देखने को मिल रहा है सर्च काफ़ी ज़्यादा। अगर प्रॉपर दिल्ली की बात करूं, इंडिया की बात करूं, तो सेकेंड वेव इसका बताया जा रहा है। रिलेटेड है हमारा current events of national and international importance, society and values, science and technology, policy and governance से। मेंस पेपर की बात करें तो पेपर थ्री एंड फोर में इसका पूरा पूरा रेलेवेंस दिखाई देता है। तो चलिए, are you exciting how to stop COVID nineteen spread? कुछ बातें हैं, कुछ नियम हैं जिनका पालन आपको करना पड़ेगा। इसमें कुछ एडवाइजरी गाइडलाइंस भी हैं आप लोगों के लिए, उनको फॉलो करते रहिए, राइट, तो आपको कोविड नाइन्टीन नहीं होगा। ये वो आर्टिकल है जिसके बेसिस के ऊपर मैं, मैं कह रहा हूँ कि how to stop COVID nineteen spread, a missing science pillar in the COVID response. अभी तक जो भी घटनाएं घटी, किस तरीके से हमने इसे हैंडल किया, कोविड नाइन्टीन का जो स्प्रेड था उसे हैंडल करने के पीछे क्या-क्या स्ट्रैटेजीज बनाई, उसमें कहीं ना कहीं एक जो चीज़ है, जो साइंटिफिक टेम्परामेंट है, वो कहीं ना कहीं गायब था। जैसे कि दिए जलाना। हालांकि ये चीज़ें की गई थी गवर्नमेंट की तरफ से, फुल्ली इंस्ट्रक्शंस थे कि ये किसी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी, जैसे जो डॉक्टर्स हैं हमारे, जो कोविड वॉरियर्स हैं, उनको बोस्ट करने के लिए चीज़ें की गई थी, लेकिन लोगों ने इसे गलत ही तरीके से और बिल्कुल अलग ही लेवल पे इसको लेके चले गए। तो कहीं ना कहीं वो जो साइंटिफिक थॉट है वो कहीं ना कहीं मिसिंग था। तो ये आर्टिकल जो है, प्रभात झा का जो ये आर्टिकल है, वो ये कुछ कहना चाह रहे हैं, because who is Prabhat Jha? Prabhat Jha is a professor of epidemiology, तो he exactly knows what he wants to say, right. तो चलिए देखते हैं क्या इनका व्यू है। ये पूरे विंडो में इनका सार है, पूरा ये आर्टिकल, पूरा जिस्ट निकाल के मैंने आपके सामने <coughs> रख दिया है। अब इसमें कहा जा रहा है कि second wave of COVID nineteen pandemic suggest that epidemiology of COVID nineteen is poorly understood. ये बात तो तय है, आपकी दूसरी वेव आ गई, फिर से केसेस राइज होने लगे, तो कहीं ना कहीं आपने वायरस को समझा ही नहीं है। देखिए, वायरस की जो बेसिक डेफिनेशन है, वायरस का मतलब है, वायरस का काम ही क्या है? टू रिप्रोड्यूस। ये वायरस का सबसे पहला काम है, वो अपने आप को रिप्रोड्यूस करता चले जाएगा, जिसे म्यूटेशन कहा जाता है, राइट।
<laughs> डबल म्यूटेशन होता है, वेरिएंट्स होती हैं। <clears throat> तो जो सेकेंड वेव है वो ये सजेस्ट करता है कि कहीं ना कहीं हमने वायरस को बहुत ही नज़रअंदाज किया है, उसे बहुत बुरी तरीके से समझा है या समझने की कोशिश ही नहीं की है, कोशिश की भी है तो प्रॉपर तरीके से नहीं समझा है। अब ये जो केस दोबारा से सर्ज में आ रहे हैं भारत के अंदर में जो दिखाई दे रहे हैं, इसका कहा जा रहा है कि इसका जो स्ट्रेन है वो ओरिजिनल वायरस ही है, जो पहले आया था वही वायरस अब म्यूटेट होते हुए डबल म्यूटेशन के कगार पर आकर ये जो केसेस दिख रहे हैं हमें, ये उन्हीं के कारण हो रहे हैं। प्रेजेंट केस में बात करें तो ये बात तो पक्की है कि वायरस का ट्रांसमिशन हो रहा है, लेकिन अब ये नहीं कहा जा सकता कि ये वाला जो वायरस सेकेंड वेव में जो वायरस आया है वो कितना लीथल है। यानी क्योंकि अब ऐसा बोला जा रहा है, क्योंकि इस आर्टिकल को अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे, आप अपने सब्सक्रिप्शन पे लेके इसे पढ़ सकते हैं, तो इसमें बताया जा रहा है कि पहले वाला जो वेव आया था वो एल्डर पीपल को लेकर काफी ज्यादा था सेंसिटिव। अब क्या है कि अब यंग पीपल को लेके काफी ज्यादा सेंसिटिव इसमें बताया गया है, लेकिन कितना लीथल है ये कहीं डॉक्यूमेंटेशन में नहीं है, कहीं कोई इसकी प्रॉपर तरीके से जांच या पूरी तरीके से पुष्टि इसकी कोई नहीं कर सकता। अब क्या जरूरत है, तो अगर आपको वायरस ना तो आपने समझा है, ना तो आपके पास कोई डॉक्यूमेंटेशन है कि इसकी लिथैलिटी क्या है, तो <clears throat> जरूरत है कि प्रॉपर तरीके से जीनोम एंड जेनेटिक सीक्वेंसिंग की जाए, जिससे पता चल सके कि वायरस कितना म्यूटेट हुआ है, कितना लीथल है, राइट, इसके ट्रांसमिशन से क्या क्या इफेक्ट है और कौन कौन लोग ज्यादा इनसे प्रोन है सेकेंड वेव के अंदर में। The assumption of herd immunity among the masses of India is getting wrong now. अब ऐसा कहा जा रहा था अक्टूबर के आसपास में जब ग्राफ नीचे आया, कर्व फ्लैट हुआ, फ्लैटन द कर्व जो एक मूवमेंट चलाया गया था पूरे अक्रॉस द वर्ल्ड, तो जब कर्व नीचे हुआ तो ऐसा लगा कि लोगों के अंदर में हर्ड इम्यूनिटी आ चुकी है। हर्ड इम्यूनिटी बेसिकली वो कंसेप्ट है, जैसे मान लीजिए कि आपके पास पांच दोस्त हैं, ये पांच दोस्त हैं, इन दो को हो गया और इनको हो गया, अब आप इनके साथ हैं लेकिन आपकी इम्यूनिटी जो है वो ट्रिगर कर गई इनके साथ रहते हुए भी। एक बार आपको हुआ भी, लेकिन अब आपके अंदर एक इम्यूनिटी जनरेट हो गई है तो दोबारा आपको नहीं हो सकता। That is called as herd immunity. ये क्या है कि एक तरीके का इनडायरेक्ट प्रोटेक्शन मिलता है आपको इन्फेक्शियस डिजीज से, डायरेक्ट नहीं मिल सकता, इनडायरेक्ट मिलता है। डायरेक्ट का मतलब होता है कि आपने कोई एंटीबायोटिक ली, आपने कोई वैक्सीन लिया, उसके जरिए आपको एक प्रोटेक्शन मिला, लेकिन आपने तो कुछ नहीं लिया, आप तो साथ में थे, थोड़ा सा आपके थोड़ी, थोड़ी बहुत तबीयत खराब हुई लेकिन वापस फिर से आप नॉर्मल हो गए। तो ये जो चीजें होती हैं this is called herd immunity. तो ऐसा कहा जा रहा था कि हर्ड इम्यूनिटी मासिस के अंदर में आ चुकी है, भारतीय लोगों के अंदर में आ चुकी है, लेकिन अगर ये केसेस दोबारा राइज हो रहे हैं, दोबारा जब केसेस आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये जो अजम्पशन था ये पूरी तरीके से गलत है। साथ ही साथ vaccination drive by India might provide the immunity for a lesser time, which shows that asymptomatic infectious is more common. अब भारत ने वैक्सीनेशन ड्राइव भी चलाया, जगह जगह भेजा, वैक्सीनेशन पॉलिसी निकाली, ग्लोब में कुछ ऐसे मैप्स आए जहां पर आ, बहुत जगह पे मतलब हम लोगों ने वैक्सीन पहुंचाया, राइट। लेकिन अब इसका यही मतलब हो रहा है दोबारा से जो केसेस सर्ज हो रहे हैं कि जो इन्फेक्शन है ये एसिम्टोमेटिक है, ये बात तो प्रॉपर है, मतलब कई लोगों को है, दिख नहीं रहा वो अलग बात है, कई लोगों को वो बीमारी है। ऐसा कहना है किसका है? प्रभात झा जी का कहना है, जो अपने इस आर्टिकल में कह रहे हैं। अब वो कुछ चीजें सजेस्ट कर रहे हैं कि क्या करना चाहिए, इसी वजह से इसका नाम दिया गया है, मैंने आज का लेक्चर का नाम भी यही दिया है, how to stop COVID nineteen spread. तो कुछ बातें बताना चाह रहे हैं, कुछ सॉलिड बातें बताना चाह रहे हैं, उन पे ध्यान देते हैं। सबसे पहले जरूरत है कि जो अनएनोमाइज्ड डेमोग्राफिक और रिस्क डिटेल्स हैं उन सभी पॉजिटिव केसेस के, उन सभी को एक सेंट्रल वेबसाइट पे लाके रख दिया जाए हर राज्य के अंदर से। जैसे बंगाल एक राज्य है, बिहार एक राज्य है, राजस्थान एक राज्य है, उसके बाद आपका मध्य प्रदेश एक राज्य है, तमिलनाडु एक राज्य है। तो इन सभी राज्यों की एक वेबसाइट बनाकर इन सभी से डेटा लेके एक सेंट्रल वेबसाइट पे सारी चीज़ें पब्लिश कर दी जाएं कि कौन कौन सा जो डेमोग्राफिक है, क्या क्या उसके रिस्क डिटेल्स हैं, चार्ट्स वगैरह से लेके बनाया जाए प्रॉपर डिटेलिंग के साथ और प्रॉपर डेटा फिगर्स के साथ। देखिए डेटा इज वेरी नेसेसरी अगर आपको प्रॉपर तरीके से मैन हैंडलिंग इसकी करनी है तो। अगर आप चाहते हैं कि किसी तरीके से इसको स्प्रेड को रोका जाए तो डेटा इज वेरी नेसेसरी, और वो भी बिल्कुल फिगरेटिव डेटा नहीं, बहुत ही अच्छा डेटा, बेटर डेटा। उसके बाद better reporting of COVID nineteen deaths, right. अब जो कोविड नाइनटीन से जो लोग मर रहे हैं उनकी बेटर रिपोर्टिंग की जाए, क्लियर। जैसे क्या है कि मान लीजिए किसी को कैंसर है, उसको कोविड भी हो गया, अब आप उसको क्या शो करोगे, वो कैंसर से मरा या कोविड से मरा? तो बेटर रिपोर्टिंग करने की जरूरत है कि हुआ क्या एक्चुअली में। कैंसर अगर सिर्फ होता तो क्या वो जी सकता था, या फिर कोविड होने के कारण वो थोड़ा और ट्रिगर हो गया और उसकी मौत जल्दी हो गई, ये सारी चीजें हैं। तो बेटर रिपोर्टिंग यहाँ इस सेंस में कही जा रही है। Comparative studies across India and Asia to understand why some people are not affected. जैसे इसमें फाइन एग्जांपल है थाईलैंड और Vietnam. Thailand and Vietnam, Thailand and Vietnam में लोगों को ज्यादा हुआ ही नहीं, बहुत अच्छे से उन्होंने कंट्रोल किया। तो ये सारी स्टडीज क्रॉस करने की जरूरत है, एक टीम बनाई जाए जो प्रॉपर मैंने देखें कि कैसे जो दूसरे देश हैं, छोटे छोटे देश हैं, वो किस तरीके से कर पा रहे हैं। Vaccination policy, strategy and distribution must be done in proper manner, right. तो जो आप पॉलिसी बना रहे हैं, जो स्ट्रेटेजी बना रहे हैं, जो डिस्ट्रीब्यूशन बना रहे हैं, प्रॉपर मैनर में होना चाहिए। जैसे क्योंकि क्या है कि जो भारत की जो सोसाइटी है दो वर्ग में बटी हुई है, रिच एंड पुअर। अब आपकी इसकी संख्या बहुत ज़्यादा है तो आप इसको पीछे नहीं छोड़ सकते। पीछे नहीं छोड़ने का सेंस मतलब कि जो भी आप स्ट्रेटेजी बनाए, जो पॉलिसी बनाए डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर, उसमें आप जो गरीब लोग हैं उन्हें अंधकार में नहीं ढकेल सकते, उनके भी वैक्सीनेशन उनके लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, right. A national adult vaccination programme must be launched. तो एक बिल्कुल ही एक अलग तरीके का अडल्ट वैक्सीनेशन प्रोग्राम लॉन्च करने की जरूरत है। Vaccination for one billion adults per year might save about two lakh lives from targeted diseases. तो अगर एक बिलियन से ज्यादा अडल्ट्स को अगर वैक्सीन हो जाता है तो कम से कम दो लाख से ज्यादा जानें बच सकती हैं ये ऐसा कहा गया है इस आर्टिकल के अंदर में। और साथ में एक अंतिम बात कि लॉकडाउन रियल सॉल्यूशन नहीं है, रियल सॉल्यूशन है कि आप गैदरिंग्स को जितना हो सके कम करें, पब्लिक प्लेसेस की गैदरिंग्स को कम करें, ऑफिसेस को रन होने दें, मिनिमम स्टाफ के साथ उसको रन होने दें। लेकिन जो पूरा एंटायर लॉकडाउन जो प्रोसेस था, जो पहले कभी हुआ था 22 मार्च 23 मार्च 2020 में, वो सिस्टम काम नहीं कर सकता, वो तो बिल्कुल मतलब एक फिजिबल ही नहीं है, ऑप्टिमल ही नहीं है, राइट। तो ये सारे कुछ मुख्य बिंदु थे, ये कुछ बातें थी। और साइंटिफिक टेम्परामेंट रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, साइंस को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सिर्फ दिए और थाली बजाने से कुछ नहीं होगा, राइट। ये आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो जो साइंस पिलर मिसिंग है उसको ट्रिगर करने की ज़रूरत है अगर आपको कोविड से फाइट को लड़ना है तो। ये ऐसा कहना है इस आर्टिकल के अंदर में। Is it clear? तो ये था प्रभात झा का आर्टिकल। आगे बात करते हैं आज के हम फैक्ट की अपनी। आज का जो हमारा फैक्ट है वो ये है कि पहला farm based solar power plant Bharat में बन चुका है। कहाँ पे लोकेटेड है? जयपुर राजस्थान में लोकेटेड है। पीएम कुसुम स्कीम के तहत इसे कमीशन किया गया है। पीएम किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान, this scheme was launched by ministry of new and renewable energy for installation of solar pumps and grid connected solar and other renewable power plants to farmers. इसका एम क्या है कि एक रिन्यूएबल कैपेसिटी 25,750 मेगावाट की स्टैब्लिश करनी है बाय 2022। तो ये आप फैक्ट ध्यान रखिएगा, प्रीलिम्स वगैरह में आ सकता है, तो इसलिए मैंने आपके लिए ये पेश कर दिया। आज का क्विज, पांचवा क्विज है हमारा ये। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. पहला स्टेटमेंट है the concept of herd immunity provides direct protection from the infectious disease. दूसरा, it don't help people who are not vaccinated. ये उन लोगों की मदद ही नहीं करता जो वैक्सीनेटेड नहीं है। कौन सा स्टेटमेंट इनमें से सही है? अपना टाइम लीजिए, बताइए क्या पहला स्टेटमेंट सही है? यहाँ इट का मतलब हर्ड इम्यूनिटी सही है। पहला स्टेटमेंट सही है या दूसरा सही है, दोनों सही है, दोनों में से कोई सा भी नहीं। क्या होना चाहिए correct answer? And here the correct answer is option D, neither one not two. So this is the correct option here, right. तो जिन लोगों का सही था उन लोगों को बधाई, जिन लोगों का नहीं था कोई बात नहीं, सीखने को कुछ मिला आप लोगों को, राइट। तो इसी के साथ हमारा लेक्चर आज यहाँ पर खत्म हुआ। इकोनॉमी क्रैकर का कॉम्बो जो कोर्स है वो चालू है, चार बड़े कोर्सेज हैं, फुल कोर्सेज हैं, छः महीने की वैलिडिटी है। आठ मई 2021 से सारे कोर्सेज जो है वो कमेंस हो रहे हैं। करके दिखाएंगे कि स्पिरिट रखिए और खुद को एनरोल करते रहिए। पीटी के सब्सक्रिप्शन कोर्सेज ऑन है, आप लोगों में से जितने भी एनरोल कर चुका है उन सभी को बधाइयाँ। आप सभी को जो सर्विसेज मिल रही होंगी आई होप बहुत अच्छे तरीके से मिल रही होंगी। आप इसे यूट्यूब से भी डायरेक्ट कंटिन्यू कर सकते हैं और साइट से भी कंटिन्यू कर सकते हैं। एक महीने के लिए भी अवेलेबल है, छः महीने के लिए भी अवेलेबल है। Current Affairs की एनुअल कंपाइलेशन आ चुकी है, रिवीजन टाइम हाई है, कंपाइलेशन को डाउनलोड करना ना भूलें और पढ़ना तो बिल्कुल भी ना भूलें। इसी तरीके से हम आगे भी मिलते रहेंगे, बढ़ते रहेंगे। टिल देन टेक केयर, नमस्ते, जय हिंद।